ऑल राइट गाइस, तो हम लोग PHP के अंदर चैट सिस्टम बना रहे थे, रियल टाइम लाइव एप्लीकेशन बना रहे थे हम लोग, और उसको फॉलो अप करते हुए अब तक मैं आपको दो लेक्चर्स प्रोवाइड कर चुका हूं। पहले के अंदर डेमो था और कैसे आप उसको एसेस करेंगे, और दूसरे के अंदर यहाँ पे मैंने आपको काफी हद तक वो सेम करके दिखा दिया था। एक बार मैं आपको चेक करा दूं अब तक हम लोग कितना कुछ बना चुके हैं। तो अगर हम लोकल होस्ट स्लैश यहाँ पे लिखे चैट सिस्टम, तो अब तक हम लोग जो कर चुके हैं वो ये है कि हम लोगों ने पहला पेज कुछ ऐसा बनाया था जिसको हम लोग थोड़ा सा फाइनलाइज करेंगे और बाकी के पेजेस के ऊपर भी आज हम काम करने वाले हैं। अगर आपने अब तक PHP वाली वेबसाइट को ओपन करके नहीं देखा है तो पहली वीडियो ट्यूटोरियल के अंदर जो मैंने दिखाया, एक बार आप जाए और इसका डेमो एक बार चेक कर ले, क्योंकि बहुत ही जल्दी मैं इस साइट को यहाँ पे क्लोज करने वाला हूँ क्योंकि ये मेरे डेटाबेस में स्पेस कवर अप कर रहा है। सो आप जाए PHP live chat dot site जो है इसको एसेस करें और रूम वगैरह क्रिएट करके चैट करें, जैसा मैंने आपको पहले लेक्चर के अंदर दिखाया हुआ है। और जो भी रिक्वायर्ड चीजें हैं इस वीडियो के Playlist में उसका लिंक मेंशन है। सो, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर आप Playlist सेक्शन में जाएंगे तो वहां पे मैंने ऑलरेडी सिखा रखा है गूगल जैसी वेबसाइट कैसे बनाते हैं। सो, यहाँ पे आ गया मैं अपने फोल्डर के अंदर, और अगर आपको चेक कराऊं तो लास्ट टाइम हमने जो किया था वो कोड मैंने ओपन कर रखा है index dot P H P को, और यहाँ पे Xampp Server ओपन है जिसके अंदर मैंने अपाचे और MySQL को मैंने ओपन कर लिया है। अपाचे सर्वर हमारा और MySQL का हमारा डेटाबेस, ठीक है। तो एज सच अभी तक इतना कोई बड़ी कलाकारी नहीं की है मैंने, सब कुछ नॉर्मल है जितना आपने देखा हुआ था। सो, यहाँ पे आ गया मैं, और सबसे पहला काम तो हम लोग एक ये करते हैं कि इसके अंदर की बेसिक चीजें जो है उसको फाइनलाइज करते हैं और बाकी पेजेस के ऊपर काम करते हैं। अभी शाम के 7:35 होने वाले हैं, ये दो मिनट पीछे चल रहा है। सो कोशिश मेरी यही रहेगी कि आज आपको टोटल कम से कम दो लेक्चर दिया जाए, एक तो अभी रिकॉर्ड हो ही रहा है। सो यहाँ पे आ गया मैं और ढूंढते हैं हमारा जो फॉन्ट है, ये रहा लाइव चैट सिस्टम। तो एक काम करते हैं, इसका जो फॉन्ट है सबसे पहले तो हम लोग एक काम करते हैं कि जो फॉन्ट का कलर है वो हम लोग यहाँ पे कर देते हैं व्हाइट, और मैंने इसको सेव किया और उसके बाद आप आएंगे यहाँ पे और फॉन्ट टैग को क्लोज कर देंगे, ठीक है। जूम करके चेक कर रहा हूं तो कुछ ये है। I don't think कि आपको इसमें कुछ प्रॉब्लम अभी आना चाहिए। सो, ये हो गया, और साथ में मैं चाहूंगा इसको थोड़ा सा ना बोल्ड कर दिया जाए, तो इसके लिए हम लोग बोल्ड टैग लगाएंगे HTML के अंदर, उसके लिए हम यूज करते हैं बी। तो बी लगा दिया मैंने यहाँ पे बोल्ड टैग के लिए, और ऑब्वियसली बात है ये एक पेयर टैग है तो आपको उसको क्लोज करना पड़ेगा। ऑल राइट, सो अच्छा लग रहा है। और नीचे जो ये है इसके लिए भी मैं as it is copy paste कर लेता हूँ, लेकिन इसको हम लोग बोल्ड नहीं रखने वाले हैं। सो जो फॉन्ट कलर व्हाइट है इसको एज इट इज मैंने किया कॉपी और यहाँ पे आके कर दिया मैंने पेस्ट, और यहाँ पे कर दिया मैंने उस फॉन्ट टैग को क्लोज। एक बार रिफ्रेश करेंगे तो ठीक है, अच्छा लग रहा है, लेकिन इसको बोल्ड रख लेते हैं, ज्यादा अच्छा लगेगा।
सो, इसको कर दिया मैंने बोल्ड टैग के अंदर और यहाँ पे आके हम लोग कर देंगे अपने बोल्ड टैग को क्लोज और यहाँ पे आके एक बार रिफ्रेश करके चेक करें तो मच बेटर। अब मेरी रिक्वायरमेंट ये है कि ये एक बॉक्स के अंदर आ जाए सारा का सारा, ठीक है, ये पूरा एक बॉक्स के अंदर आ जाए तो थोड़ा सा अच्छा लगेगा देखने के लिए। तो उसके लिए ज्यादा कुछ नहीं करना, बॉडी के बाद यहाँ पे अगर आप चेक करो तो बैकग्राउंड लगा दिया मैंने, एक फॉर्म बना हुआ है, ये सारी चीजें हैं, तो डिव है। तो एक काम करते हैं, इस पूरे को ना हम एक और डिव के अंदर रख लेते हैं, एक डिवीजन के अंदर रख लेते हैं इसको। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे लिख दिया अपना डिव, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा आ जाएगा हमारे पास डिवीजन टैग के अंदर, मतलब एक पर्टिकुलर एरिया मैंने डिवाइड कर दिया। क्लोजिंग को कट कर लेते हैं और वो लगने वाला है, ऑब्वियसली बात है। इसके बाद तो इससे एज सच लुक वाइज तो कोई खास फर्क पड़ेगा नहीं, तो कुछ ऐसा दिख रहा है आपको, डोंट वरी, उसको भी हम लोग सही कर लेंगे थोड़ी देर के अंदर ही। ये जो थोड़ा सा अलाइनमेंट खराब हो गया है, सबसे पहले तो आप एक काम करें कि इसकी अलाइनमेंट सेंटर कर ले, और बहुत सारे तरीके हैं, सबसे सिंपल तो मेरे को अलाइन सेंटर ही लगता है। सो, यहाँ पे आ गए हम लोग और यहाँ पे अलाइन कर दिया इसका हमने सेंटर। अगर काम करता है तो अच्छी बात है, वरना इसको आप स्टाइल टैग के साथ कर सकते हैं। अगर फिर भी काम ना करे तो आप इसको सेंटर टैग के साथ भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, ये जो हमारा सबसे पहले तो इसको हमें कट करना पड़ेगा और यहाँ पर मैंने बना दिया एक सेंटर टैग और इसको यहाँ से कर लेते हैं कट। क्लोजिंग वाले को एक बार सेव किया और यहाँ पे डिव क्लोज होने के बाद इसको कर देते हैं पेस्ट। सेव करके यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो ये जो हमारा ऑल राइट ऑल राइट सो ये सेंटर में नहीं आया। अब ये हमें देखना पड़ेगा कि क्या प्रॉब्लम है। तो एक काम करते हैं, इसमें हम लोग लगाते हैं स्टाइल और यहाँ पे लगाते हैं अलाइन, ठीक है, अलाइन कोलन सेंटर, और सेव किया मैंने इसको। यहाँ पे अगर आप रिफ्रेश करेंगे तो स्टिल हमारे पास वो वर्क नहीं कर रहा। तो एक काम करते हैं, इसको हम लोग यहाँ से करते हैं कट और फॉर्म टैग के बाद करते हैं इसको पेस्ट। ऑलराइट, सो ऑलराइट, एक काम करते हैं, यहाँ पे जो सेंटर टैग है यहाँ पे अलाइनमेंट जो है वो तो इसका परफेक्ट है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है एज सच। और इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ, इसको यहाँ से हटा करके और चलिए यहीं पे रखते हैं। और इसके बाद हमने जो किया है वो सिंपल सा काम है, हमारा सेंटर टैग क्लोज है। कई बार हिस्ट्री, कुकी, कैशे वगैरह का प्रॉब्लम आता है तो ये अलाइनमेंट वगैरह सही तरीके से नहीं हो पाता है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे आके सबसे पहला काम जो हम लोग करेंगे वो इस डिव का ना हम लोग अलाइनमेंट सेट करते हैं। तो स्टाइल लगाया मैंने और स्टाइल में सबसे पहला काम तो करेंगे इसका मैक्सिमम विड्थ कितना होना चाहिए। देखिए एक होता है नॉर्मल विड्थ, और अगर आप नॉर्मल विड्थ करेंगे तो फिर वो रिस्पॉन्सिव नहीं बनेगा, जब आप उसको छोटे डिवाइस पे लेके आएंगे तो भी वो उतना ही बड़ा रहेगा। सो, मैंने इसको क्या कहा कि जो मैक्सिमम विड्थ है ना वो क्या करे। तो let us suppose हम लोग 400 पिक्सल्स को ट्राई करके देखते हैं और सेमीकोलन लगाया मैंने। यहाँ पे आके अगर हम रिफ्रेश करेंगे तो 400 विड्थ के अकॉर्डिंग ये अपने आप को एडजस्ट कर लेगा, लेकिन वो हमें दिखाई नहीं दे रहा। तो कोई दिक्कत नहीं है, एक काम करते हैं, जो डिव है ना इसका एक बॉर्डर भी लगा देते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिखा डिव और बॉर्डर यहाँ पे, तो बॉर्डर दिया मैंने इसको लेट अस से 5px solid white. अगर हम ये करेंगे तो पूरी उम्मीद है कि यहाँ पे वो आ जाना चाहिए हमारे पास 5 पिक्सल्स का बॉर्डर। ठीक है, बॉर्डर हमारे पास आ चुका है, लेकिन ये 400 पिक्सल जो था ना वो नहीं चला। तो 400 की जगह अगर मैं इसको 500 पिक्सल करूं तो देखते हैं क्या फर्क पड़ता है इसके ऊपर। तो एज सच ये अभी भी वही प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है हमारे पास, जो कि नहीं होना चाहिए। तो एक काम करते हैं, ये जो हमने विड्थ यहां लिखा है ना इसको यहां से रिमूव कर देते हैं कंट्रोल एक्स से, और नीचे हमारे पास एक और डिव बना हुआ है उस पर जाते हैं और इसको पेस्ट करके देखते हैं कि ये काम करता है या नहीं करता है। ठीक है, और डबल कोट लगा के मैंने उसको एंड कर दिया और यहाँ पे आके अगर हम रिफ्रेश करें तो वो स्टिल नॉट वर्किंग है। तो चलो इसमें इतना कुछ दिक्कत नहीं है, कंट्रोल जेड करके वापस उसको हम पहली जगह पे रख देते हैं। सो, यहाँ पे अगर ओवरऑल चेक करें तो एक सेंटर टैग है जो कि करंटली वर्क नहीं कर रहा है, फॉर्म टैग लगा रखा है हमने और फॉर्म का एक्शन है हमारे पास, उसके अंदर नॉर्मल है फॉर्म, ठीक है। और इसके बाद आ जाएगा हमारे पास, एक काम करते हैं, ये सारी चीजें हम फॉर्म टैग के अंदर ट्राई करके देखते हैं। जैसे कि जो मेरा फॉर्म है ना, अगर मैं उसमें जाऊं और फॉर्म का जो मैक्सिमम विड्थ है वो अगर सेट कर दिया जाए तो हमारा काम जो है वो बन जाएगा। कैसे, अभी आप चेक करें, यहाँ पे मैंने उसको कर दिया पेस्ट, सेव किया और यहाँ पे आके अगर मैं रिफ्रेश करूं तो विड्थ जो है वो स्टिल प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आई थिंक हमने जो दो जगह पे किया था 500 की जगह पे, इसको हम एक काम करते हैं 1000 पिक्सल्स ट्राई करते हैं और सेव करके रिफ्रेश किया तो वो स्टिल नॉट वर्किंग है, कोई बात नहीं। इसको कॉपी किया कंट्रोल शिफ्ट एन और प्राइवेट ब्राउजिंग के ऊपर पेस्ट करके देखा तो स्टिल भी यहाँ पे वो प्रॉब्लम है। अब हमें इस एरर को ढूंढना पड़ेगा, तो एक काम करता हूं मैं जावास्क्रिप्ट कंसोल का सहारा लेता हूं, होप सो वो हमें कुछ आइडिया देगा। Fail to load resources not found, ठीक है, नॉट फाउंड है चल जाएगा और ये भी जो है वो भी चल जाएगा। तो एज सच जावास्क्रिप्ट कंसोल से हमें उतना कुछ खास यहाँ पे रिस्पॉन्स नहीं मिला है। सो यहाँ पे देखते हैं कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है हमारे पास। तो फॉर्म एक्शन इक्वल्स टू, अब देखो यहाँ पे बेसिक जो चीजें हैं ना पहले उसको सही करते हैं, चलो डिजाइन तो हम कर लेंगे। ये जो चीज है इसमें आता हूं मैं कि जब ये रूम पे क्रिएट करके स्टार्ट चैटिंग के ऊपर क्लिक हो तो वो कहाँ पे जाए। अब वो चीजें हम सेट करने वाले हैं इसी फॉर्म टैग के अंदर। तो फॉर्म आ जाएगा आपका ये, और फॉर्म में हमारे पास एक्शन होता है। एक्शन में क्या लिखना है आपको, एक रूम बनाना पड़ेगा ना हमें कि अगर वो रूम क्रिएट करना चाहे तो। तो मैंने कर दिया यहाँ पे claim room dot P H P, इस फाइल को हम बनाने वाले हैं, अभी बना नहीं है ये। और मेथड कौन सा यूज करने वाले हैं हम वो बताना पड़ेगा हमें। तो मैंने कहा कि मेथड हम लोग पोस्ट करने वाले हैं। अब गेट और पोस्ट में क्या डिफरेंस है ये भी करा चुका हूं ऑलरेडी मैं PHP सीरीज के अंदर। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको उसका लिंक दे दूंगा, आप चाहें तो उसको चेक कर सकते हैं। सो, अब जब पर्सन यहाँ पे आएगा और यहाँ से क्लिक करेगा, अगर मैं आपको एक बार सेव करके चेक करा के दिखाऊं तो कुछ ऐसा काम करेगा ये। वो रूम का नाम लिखेगा, स्टार्ट चैटिंग पे करेगा तो कहता है ऑब्जेक्ट नॉट फाउंड, लेकिन वो क्लेम रूम डॉट PHP के ऊपर आ चुका है। ठीक है, तो कुछ यही कराना था हमें, क्लेम डॉट PHP हम लोग बना लेंगे, इतना कुछ फर्क नहीं है, क्लेम रूम डॉट PHP हम लोग बनाने वाले हैं। अब यहाँ पे आते हैं प्रॉब्लम्स के ऊपर कि क्या दिक्कत है इसको। तो अगर हम लोग इसको विड्थ रख के देखें एक बार, सेव किया मैंने इसको और यहाँ पे आके अगर हम लोग रिफ्रेश करें तो स्टिल चलो ठीक है, वो सही हो गया। तो एक हज़ार पिक्सल्स में आई थिंक ज़्यादा होना चाहिए था वैसे तो, ये हज़ार से ऑल राइट, अगर इसको यहाँ से हटाया जाए और जो हमने डिव बना रखा है वापस उसी के अंदर पेस्ट किया जाए और फिर अगर हम देखें कि हज़ार पिक्सल से हमारे पास क्या रिजल्ट है, फिर उसके अकॉर्डिंग हम चलते हैं। ठीक है, ऑल राइट, सो 500 पे हमारा काम हो जाएगा बड़े ही आराम से। ठीक है, इतना मच बेटर है। अब आते हैं सेंटर टैग की, सेंटर टैग हमारा क्यों नहीं काम कर रहा। तो अगर मैं इसको यहां से कट कर लूं और इस डिव से पहले लाके पेस्ट कर दूं तो होप सो ये चलना चाहिए वैसे तो। ठीक है, वो सेंटर में भी आ गया। तो फॉर्म से पहले इसको क्लोज भी करना है, तो सेंटर को मैंने यहाँ से किया कट। चलिए ठीक ठाक चल रहा है तो एक काम करते हैं, छोड़ देते हैं इसको, आप चाहें तो उसको सही कर लें। तो ये हमारे पास सेंटर में आ चुका है और जैसे ही यहाँ से आप रूम वगैरह क्रिएट करेंगे तो ये आपको रूम डॉट PHP के ऊपर ले जाएगा, क्लेम रूम डॉट PHP के ऊपर ले जाएगा, जो कि करंटली हमने क्रिएट नहीं किया हुआ है। ठीक है, अब आगे की चीजें देखते हैं यहाँ पे कि इंडेक्स डॉट पेज के अंदर हमारे पास कोई चीज रह तो नहीं गई इस फाइल के अंदर। अब यहाँ पे अगर मैं चेक करूँ तो कहीं ना कहीं हमारे पास एक इनपुट टाइप भी होगा। See this input type equals to, ये हमारे पास पासवर्ड है क्योंकि हमने पासवर्ड वाला उठाया है। So input type equals to हम कर देते हैं टेक्स्ट, आईडी कर देते हैं इनपुट टेक्स्ट। वैसे तो आईडी की कोई जरूरत नहीं है, हम लोग यहाँ पे एज सच ना तो हम इसमें, चलिए कोई बात नहीं, पासवर्ड की जगह फिर भी मैं इसको टेक्स्ट रखता हूँ, क्या पता इन फ्यूचर हमारे पास ये काम में आ जाए और प्लेस होल्डर में आ जाएगा हमारे पास पासवर्ड। आई डोंट थिंक कि हमें इसकी कोई जरूरत है। ये प्लेस होल्डर शो कर रहा है क्या ऐसा कुछ कहीं पे? ठीक है, ये एडिशनल तो नहीं है हमारे पास, तो प्लेस होल्डर को भी मैं हटा देता हूँ और कहीं ना कहीं हमने इनपुट टेक्स्ट यहाँ पे आ जाएगा। और मैंने इसको सेव किया और यहाँ पे आके किया रिफ्रेश, तो एज सच अब ये प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। कोई बात नहीं, वैसे ये भी अच्छा लग रहा है, ये किसके कारण हुआ ये हमें देखना पड़ेगा। तो प्लेस होल्डर में ना मैं उसको पेस्ट कर देता हूं और सेव किया मैंने। ठीक है, पहले की तरह हो गया। अब मैं यहां से अपना रूम क्रिएट कर सकता हूं और थीम के अकॉर्डिंग जैसे ही आप कुछ टाइप करेंगे तो वैसा हो जाएगा। अच्छा लग रहा है वैसे ये, ये मेरे पिछले वाले में भी नहीं था ये वाला। सो अब अगर हम चेक करें तो यहाँ पे आ जाएगा input label for input text. ठीक है, एक लेबल है और यहाँ पे लेबल क्लोज है। उसके बाद हमारे पास एक बटन है और बटन का टाइप है सबमिट, और ऑब्वियस सी बात है PHP पे काम कर रहे हैं तो हमें इसका नेम रखना पड़ेगा।
तो नेम भी दे दिया मैंने इसका सबमिट, जो कि हमें हेल्पफुल रहेगा आगे। और यहाँ पे आके अगर हम चेक करें तो इनपुट टाइप है, इसका क्लास है, सब कुछ है, फॉर्म है, प्लेस होल्डर है, ये है, वो है, रिक्वायर्ड भी है ये, लेकिन इसका नाम नहीं है, तो इसका नेम भी रखना पड़ेगा हमें। तो नेम दे दिया मैंने इसको रूम। अब ध्यान से देखे हुआ क्या है, मैंने अपनी डिजाइनिंग कंप्लीट कर ली है। इस वाले फील्ड का नाम है रूम, ठीक है। जब आप यहां से रूम वगैरह क्रिएट करेंगे और स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, अगर वैलिडेशन वगैरह सही से मैच हो जाएगा तो ये आपको कहां लेके जाएगा, रूम डॉट PHP के ऊपर, sorry claim room dot PHP के ऊपर ये आपको ले जाएगा। गलत होगा तो वापस यहीं पे छोड़ देगा आपको। अब क्या चीजें हैं क्या नहीं है इसको हम डिस्कस करते हैं अगले लेक्चर के अंदर। फिलहाल के लिए इतना बहुत है। उम्मीद करता हूं आपको ये पसंद आया होगा और कोई डाउट नहीं होगा। चैनल पर अगर आप न्यू है तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें, कोई डाउट फीडबैक है तो कमेंट करके जरूर बताएं। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.